Hello friends and welcome to civil services dream. दोस्तों ये है UPSC mains exam 2020 का जीएस का सेकंड पेपर, ठीक है। यूपीएससी जीएस का सेकंड पेपर मुख्य परीक्षा का 2020 का, ठीक है जी। तो इससे पहले जो निबंध वाला पेपर था और जीएस का फर्स्ट पेपर, वो हमने उसकी पीडीएफ आपको दे दी है अपने टेलीग्राम चैनल पर, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो ये पेपर भी आप डाउनलोड कर सकते हो वहाँ से, ठीक है। और इसका जो सिलेबस है जीएस का सेकंड पेपर का, वो भी हम अपलोड कर देंगे, उसको भी डाउनलोड कर लीजिएगा आप। तो ये पेपर भी तीन घंटे का होता है और ये भी ढाई ढाई सौ नंबर के, जीएस के चारों पेपर ढाई ढाई सौ नंबर के होते हैं। तो जो भी लैंग्वेज आपने चूज़ की होगी उसी में आपको आंसर लिखने होंगे। सारे क्वेश्चन कंपलसरी हैं, बीस क्वेश्चन होते हैं। क्वेश्चन नंबर वन से लेकर टेन तक के जो क्वेश्चन हैं वो एक सौ पचास शब्दों में आपको उनका आंसर लिखना है। जो क्वेश्चन नंबर, और ये दस दस नंबर के क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एलेवन से ट्वेंटी तक के जो क्वेश्चन हैं उनका आंसर आपको ढाई सौ शब्दों में लिखना होगा और ये सब पंद्रह पंद्रह मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं। चलिए देखते हैं क्या क्या पूछा गया इस बार, ठीक है। पूरा ही पेपर सिलेबस से ही है, लेकिन काफ़ी लेंदी पेपर है। जैसा कि लास्ट ईयर भी हम लोगों ने देखा था, काफ़ी लेंदी पेपर बनाया गया था। और ये पेपर जो होता है सेकंड पेपर और थर्ड पेपर, देखिए जो जीएस का सेकंड पेपर होता है और थर्ड पेपर जो यहाँ पे होता है, ये पूरी तरीके से करंट अफेयर्स पर बेस्ड होता है। पूरी तरीके नाइन्टी परसेंट पेपर तो आपको देख के ही लग जाएगा कि ये सब करंट अफेयर्स से पूछा गया है, रिलेटेड कहीं ना कहीं उसका करंट अफेयर्स में आ, से ही रिलेटेड होता है, ठीक है। चलिए, तो पहला क्वेश्चन जो है सिलेबस जो लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम के अंतर्गत, अब देखिए लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम जो कि आपके सिलेबस में दिया गया है, जन प्रतिनिधित्व अधिनियम की मुख्य विशेषताएं, ठीक है। टोटल बीस टॉपिक हैं, ट्वेंटी टॉपिक्स हैं जीएस के सेकंड पेपर के सिलेबस में। सिलेबस हम आपको दिखा देंगे, चलिए दिखाई देते हैं। और तो ये जीएस का सेकंड पेपर का सिलेबस है और इसमें ट्वेंटी टॉपिक्स हैं, जिसमें कि जो पहला क्वेश्चन है हम लोग देख रहे हैं अभी, वो यहाँ से पूछा गया, जन प्रतिनिधित्व अधिनियम की मुख्य विशेषताएं, salient features of the representation of people's act, ठीक है। तो सारे ही क्वेश्चन कहीं ना कहीं सिलेबस से ही रिलेटेड हैं। ये सिलेबस हम अपलोड कर देंगे टेलीग्राम पर, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम के अंतर्गत भ्रष्ट आचरण के दोषी व्यक्तियों को अयोग्य ठहराने की प्रक्रिया के सरलीकरण की आवश्यकता है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है, कई बार पूछा जा चुका है, ठीक है। तो रिपीटेड क्वेश्चन है, इसके लिए क्या करें आप, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स हैं जो सॉल्व पेपर्स हैं उनको ले लीजिए, उनको सॉल्व कर डालिए। कुछ क्वेश्चन रिपीट हो जाते हैं और उनको करंट से रिलेट करके आप उनका आंसर लिख सकते हो, ठीक है। और बुक्स बता रहे हैं, देखिए कोई एक बुक तो सफिशिएंट नहीं है इस सेकंड पेपर के लिए। बहुत से लोग, कुछ लोग लक्ष्मीकांत पढ़ते हैं, लेकिन वो प्रीलिम्स के काम में आती है पॉलिटी की। लेकिन इसमें चूँकि जो मेजर टॉपिक हैं, पांच बड़े बड़े टॉपिक, जैसे कि गवर्नेंस है, ठीक है, शासन, शासन व्यवस्था, उसके बाद है कॉन्स्टिट्यूशन, गवर्नेंस है, कॉन्स्टिट्यूशन है, पॉलिटी है, एक टॉपिक है सोशल जस्टिस है और इंटरनेशनल रिलेशन यानी आईआर, ठीक है। तो पाँच जो है मेजर टॉपिक हैं इसके और छोटे छोटे उसके सब टॉपिक्स हैं ट्वेंटी सब मिला के, ठीक है। तो कोई एक बुक सफिशिएंट नहीं है, हालांकि लक्ष्मीकांत इसमें आपको सपोर्ट करती है पॉलिटी वाले पोर्शन में, तो इसलिए पढ़ना ज़रूरी है उसको भी, बाकी सब करंट अफेयर से ही पूछा गया है, ठीक है। तो ये पूछा गया पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है, सूचना का अधिकार अधिनियम में किए गए हालिया संशोधन यानी करंट अफेयर्स है। सूचना का अधिकार अधिनियम में किए गए हालिया संशोधन सूचना आयोग की स्वायत्तता और स्वतंत्रता पर गंभीर प्रभाव डालेंगे, विवेचना कीजिए, ठीक है। 150 शब्दों में आपको लिखना है, 10 नंबर का क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन जो पूछा गया है, आपके विचार में सहयोग, स्पर्धा एवं संघर्ष ने किस प्रकार से भारत में महासंघ को किस सीमा तक आकार दिया है? अपने उत्तर को प्रमाणित करने के लिए कुछ हालिया उदाहरण उद्धृत कीजिए, ठीक है। तो करंट से रिलेटेड आपको एग्जाम एग्जाम्पल्स बताने हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, हाल के समय में भारत और यूके, ठीक है, की न्यायिक व्यवस्थाएं अभिसरणीय एवं अपसरणीय यानी कन्वर्जेंस और divergence, converging as well as diverging होती प्रतीत हो रही हैं। किसकी न्यायिक व्यवस्थाएं? इंडिया की और यूके की। दोनों राष्ट्रों की न्यायिक कार्य प्रणालियों के आलोक में अभिसरण तथा अपसरण के मुख्य बिंदुओं को आलोकित कीजिए। तो इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन भी देख लिया कर, कीजिए, अगर हिंदी अगर आपको टफ लगे तो, अगर आप हिंदी मीडियम के एस्पिरेंट हैं तो। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, एकदा स्पीकर सदैव स्पीकर यानी वंस स्पीकर ऑलवेज स्पीकर, क्या आपके विचार में लोकसभा अध्यक्ष पद की निष्पक्षता के लिए इस कार्य प्रणाली को स्वीकारना चाहिए? भारत में संसदीय प्रयोजन की सुदृढ़ कार्यशैली के लिए इसके क्या परिणाम हो सकते हैं? ठीक है, तो ये भी 150 शब्दों में लिखना है। काफ़ी लेंथी पेपर है और तो आंसर राइटिंग प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है इसके लिए। ऐसा कभी नहीं हो सकता कि सारा कुछ पढ़ के और सीधे आप एग्जाम देने चले जाएं, आपको घर पर प्रैक्टिस करनी पड़ेगी इसके लिए आंसर राइटिंग, ठीक है। तो वो पहले से आप अपना ध्यान से रखिए। अगला क्वेश्चन पूछा गया, सामाजिक विकास की संभावनाओं को बढ़ाने के क्रम में विशेषकर जरा चिकित्सा एवं मातृ स्वास्थ्य देखभाल के क्षेत्र में सुदृढ़ और पर्याप्त स्वास्थ्य देखभाल संबंधी नीतियों की आवश्यकता है, तो विवेचन कीजिए। जैसा सेकंड पेपर है लेंदी पेपर, ऐसा ही थर्ड पेपर भी काफ़ी लेंदी होगा और वो पेपर भी पूरा ही करंट अफेयर से होगा, ठीक है, जीएस का सेकंड और थर्ड पेपर भी। तो अगला क्वेश्चन है, आर्थिक प्रदर्शन के लिए संस्थागत गुणवत्ता एक निर्णायक चालक है। किसके लिए? आर्थिक प्रदर्शन के लिए, इकोनॉमिक परफॉर्मेंस के लिए, ठीक है। इस संदर्भ में लोकतंत्र को सुदृढ़ करने के लिए सिविल सेवा में सुधारों के सुझाव दीजिए। देखिए, सिविल सेवा में सुधारों के सुझाव दीजिए। सेकेंड एआरसी की रिपोर्ट जो है सेकेंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन यानी द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग की रिपोर्ट जो है, इसको आप डाउनलोड कर लो, फ्री में मिल जाएगी आपको गूगल पर या टेलीग्राम पर कहीं भी। तो ऐसे टॉपिक्स के लिए वहाँ से आप सुझाव दे सकते हो। एक तो जीएस के सेकंड पेपर में काम आएगी, दूसरा जीएस के फोर्थ पेपर यानी इथिक्स में जो शासन में नैतिकता जो टॉपिक है उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है सेकेंड एआरसी रिपोर्ट, तो उसको पढ़ लेना आप, वहाँ से इसका आंसर लिख सकते हो आप। चलिए आगे देखते हैं। चौथी औद्योगिक क्रांति यानी डिजिटल क्रांति के नाम से जानी जाती है के प्रादुर्भाव ने, के इमरजेंस ने ई गवर्नेंस को सरकार का अविभाज्य अंग बनाने में पहल की है। ठीक है, तो करंट सब अफेयर से रिलेटेड पूछा गया है। आगे है, कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान वैश्विक स्वास्थ्य सुरक्षा प्रदान करने में विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ की भूमिका का समालोचनात्मक परीक्षण कीजिए। ठीक है, तो निगेटिव आंसर नहीं लिखना है आपको, पॉजिटिव अप्रोच के साथ में लिखना है, लेकिन क्रिटिकली एग्जामिन करना है। अब जो फेसबुक पे और व्हाट्सएप पे जो डब्ल्यू एच ओ के बारे में जो भी अपशब्द कहे हैं उनको नहीं लिखना है यहाँ पे, ठीक है। <laughs> और समालोचनात्मक परीक्षण करना है कि कहाँ तक उसने अपनी भूमिका निभाई है, कैसी भूमिका निभाई है। अगला क्वेश्चन है, अमेरिका एवं यूरोपीय देशों की राजनीति और अर्थव्यवस्था में भारतीय प्रवासियों को एक निर्णायक भूमिका निभानी है। ठीक है, तो प्रवासी भारतीय जो अभी हमने आपके ट्वेंटी टॉपिक्स दिखाए सिलेबस के, उसमें नाइनटीन्थ टॉपिक जो है इसी से रिलेटेड है। तो अमेरिका और यूरोपीय देशों की राजनीति और अर्थव्यवस्था में भारतीय प्रवासियों को एक निर्णायक भूमिका निभानी है। उदाहरणों सहित टिप्पणी कीजिए। ये भी दस नंबर का क्वेश्चन है, एक सौ पचास शब्दों में लिखना है आपको। अगला क्वेश्चन है, ये ढाई सौ शब्दों में लिखना है। राष्ट्र की एकता और अखंडता बनाए रखने के लिए भारतीय संविधान केंद्रीयकरण करने की प्रवृत्ति प्रदर्शित करता है। महामारी अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे, आपदा प्रबंधन अधिनियम दो हज़ार पाँच तथा हाल में पारित किए गए कृषि क्षेत्र के अधिनियमों के परिप्रेक्ष्य में सुस्पष्ट कीजिए। करंट अफेयर से पूछ लिया गया है, कुछ जोड़ के पढ़ना है, ठीक है, करंट अफेयर्स के साथ। तो अगला क्वेश्चन है, ये सब पंद्रह पंद्रह नंबर वाले हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन से ट्वेंटी तक के। न्यायिक विधायन भारतीय संविधान में परिकल्पित शक्ति पृथक्करण सिद्धांत का प्रतिपक्षी है। इस संदर्भ में कार्यपालक अधिकरणों को दिशा निर्देश देने की प्रार्थना करने संबंधी बड़ी संख्या में दायर होने वाली लोकहित याचिकाओं का न्याय औचित्य सिद्ध कीजिए। ठीक है, तो ये कर सकते थे, पॉलिटी से रिलेटेड है क्वेश्चन। अगला है, भारत में स्थानीय निकायों की सुदृढ़ता एवं संपोषिता प्रकार्य कार्यकर्ता व कोष की अपनी रचनात्मक प्रावस्था से प्रकार्यात्मकता की समकालिक अवस्था की ओर स्थानांतरित हुई है। हाल के समय में प्रकार्यात्मकता की दृष्टि से स्थानीय निकायों द्वारा सामना की जा रही अहम चुनौतियों को आलोकित कीजिए। हिंदी कैसी लगी आपको पहले बताइए, ठीक है। तो इसमें अगर कहीं भी आपको कोई शब्द वैसे कठिन लिखा दिखाई दिया करें तो उनको आप इंग्लिश वर्जन उनका लिख लिया करिए।
इसके बाद है अगला क्वेश्चन, विगत कुछ दशकों में राज्यसभा एक उपयोगहीन स्टेपनी टायर से सर्वाधिक उपयोगी सहायक अंग में रूपांतरित हुआ है। कब? पिछले कुछ दशकों में। उन कारकों तथा क्षेत्रों को आलोकित कीजिए जहां यह रूपांतरण दृष्टिगत हो सकता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, एक आयोग के संवैधानिकीकरण के लिए कौन-कौन से चरण आवश्यक हैं? क्या आपके विचार में राष्ट्रीय महिला आयोग को संवैधानिकता प्रदान करना भारत में लैंगिक न्याय एवं सशक्तिकरण को और अधिक सुनिश्चित करेगा? कारण बताइए। ठीक है, तो ये भी करंट अफेयर से रिलेटेड पूछ लिया गया है, महिला आयोग से संबंधित, कि उसको संवैधानिकता प्रदान करने से संबंधित। अगला क्वेश्चन है, केवल आय पर आधारित गरीबी के निर्धारण में गरीबी का आपतन और तीव्रता अधिक महत्वपूर्ण है। इस संदर्भ में संयुक्त राष्ट्र बहुआयामी गरीबी सूचकांक की नवीनतम रिपोर्ट का विश्लेषण कीजिए। ठीक है, अब देखिए जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं एस डी जीज, सत्रह जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं कितने हैं? सत्रह हैं। तो उसमें जो सबसे पहला लक्ष्य है, पहला जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है वो है गरीबी हटाओ। ठीक है, नो पावर्टी। तो पहला है नो पावर्टी। तो जहाँ कहीं भी आपको ऐसे टॉपिक दिखें तो वहाँ पर आप जो ये गोल्स हैं इनका जिक्र ज़रूर करें और ये बताएं और लिख के बताएं कि ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स नंबर वन है, प्रथम है। तो पहला लक्ष्य है कि 2030 तक गरीबी हटानी है दुनिया से। ठीक है, उस वो आप रट लीजिए सत्रह गोल, और जहाँ कहीं भी उसका रिलेवेंस आपको लगे उसको आंसर में लिखिए। जैसे दूसरा गोल है भुखमरी मिटाना, नो जीरो हंगर। ठीक है, जीरो हंगर है दूसरा गोल। तीसरा है हेल्थ से, गुड हेल्थ की। ठीक है, चौथा है क्वालिटी एजुकेशन। ठीक है, गुणवत्तायुक्त शिक्षा, क्वालिटी एजुकेशन। तो जहाँ कहीं भी आपको लगे कि उससे संबंधित क्वेश्चन पूछा गया तो आप ज़रूर लिखिए कि ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में गोल्स नंबर वन है, जैसे कि ये गरीबी से संबंधित पूछा गया है। ठीक है, तो उससे मार्क्स आपको अच्छे मिलेंगे। अगला क्वेश्चन है, सूक्ष्म वित्त एक गरीबी रोधी टीका है जो भारत में ग्रामीण दरिद्र की परिसंपत्ति निर्माण और आयु सुरक्षा के लिए लक्षित है। स्वयं सहायता समूहों, ये सिलेबस में लिखा हुआ है कि भूमिका का मूल्यांकन ग्रामीण भारत में महिलाओं के सशक्तिकरण के साथ साथ उपरोक्त दोहरे उद्देश्यों के लिए कीजिए। ढाई सौ शब्दों में लिखना है, माइक्रो फाइनेंस से संबंधित। अगला है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020, धारणीय विकास लक्ष्य फोर। ठीक है, जैसा कि अभी हमने आपको ऊपर बताया, development goals, sustainable development goals, goals number चार। चौथा क्या है? क्वालिटी एजुकेशन, गुणवत्तायुक्त शिक्षा 2030 के साथ अनुरूपता में है। कौन? राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 इसके साथ अनुरूपता में है।
उसका ध्येय भारत में शिक्षा प्रणाली की पुनर् पुनः संरचना और पुनर्स्थापना है। इस कथन का समालोचनात्मक निरीक्षण कीजिए। तो करंट अफेयर से रिलेट करके पूछ लिया गया क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, चतुर्भुजीय सुरक्षा संवाद वर्तमान समय में स्वयं को सैनिक गठबंधन से एक व्यापारिक गुट में रूपांतरित कर रहा है। क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग, ठीक है, तो विवेचना करनी है इसके लिए। अगला क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है, भारत रूस रक्षा समझौतों की तुलना में भारत अमेरिका रक्षा समझौतों की क्या महत्ता है? हिंद प्रशांत महासागरीय क्षेत्र में स्थायित्व के संदर्भ में विवेचना कीजिए। ठीक है, तो कुछ क्वेश्चन काफ़ी टफ हैं इसमें, मतलब थोड़े ज़्यादा मतलब वैसे टफ हैं और कुछ इजी क्वेश्चन हैं, लेकिन सब करंट अफेयर्स से है। ठीक है, ज़्यादातर क्वेश्चन। तो इसकी पीडीएफ हम अपने टेलीग्राम पर अपलोड कर दे रहे हैं, आप वहां से डाउनलोड कर लीजिए इसका सिलेबस और ये पीडीएफ भी। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।